नमस्कार, आप देख रहे हैं Bharat Samachar, मैं हूँ रमन पांडे। दोपहर_WAR में आपका स्वागत है। आज एक बहुत ज्वलंत मुद्दा है और ये मुद्दा Uttar Pradesh के विकास से, Uttar Pradesh में भ्रष्टाचार से और Uttar Pradesh की सड़कों के खस्ता हाली से जुड़ा हुआ है। यूपी के हमीरपुर, बांदा, जालौन, फतेहपुर, कुशीनगर समेत कई इलाकों में बालू और मोरंग का खनन होता है, लेकिन इन दिनों मोरंग बालू का खनन विकास की रीढ़ यानी सड़कों के लिए अभिशाप बन गया। जी हाँ, ओवरलोडेड ट्रक्स इन इलाकों से होकर पूरे यूपी और आसपास के जिलों और राज्यों में बालू मोरंग की सप्लाई कर रहे हैं, लेकिन तय मानक से ज़्यादा भार ढोने की वजह से ये ट्रक जिन सड़कों से गुजरते हैं उनको उधेड़ कर रख देते हैं। इससे न सिर्फ विकास की रफ्तार रुकती है, हमारे आपके लिए टैक्स से बनी वो सड़कें जो लंबे वक्त तक, लंबे सालों तक चलनी थी, वो दशकों तक भी नहीं चल पाती हैं और ओवरलोडिंग राजस्व को भी अरबों का चूना लगा रहा है, इसलिए कि जितनी पहले परमिट थी व्हील साइज के और व्हील्स की संख्या के हिसाब से, उससे दोगुना लगभग लदान हो रहा है। आज दोपहर_WAR में हम बात करेंगे ओवरलोडिंग पर लगने वाले लगाम की और सवाल उठाएंगे कि ओवरलोडिंग पर आखिर लगाम क्यों नहीं लग रही है। ये सवाल इसलिए भी उठना लाजमी है कि इससे पहले की सरकारों में जब ओवरलोडिंग होती थी तो तमाम, आ, तमाम तरह की बातें सुनने को मिलती थी और लगातार प्रहार होते थे, लेकिन आज की तारीख में आरटीओ, खनन माफिया और स्थानीय प्रशासन की मदद से ओवरलोडिंग जारी है, धड़ल्ले से जारी है और सबने आंखें बंद करके रखी हैं। सवाल ये उठता है कि क्या ओवरलोडिंग पे जब कंट्रोल किया गया था तो जो बालू मोरंग के दाम आसमान छूने लगे थे, क्या गोरखपुर में और फूलपुर में उपचुनाव में जो हार हुई थी उसके बाद से निर्देश दिए गए थे कि ऐसे ट्रकों को जाने दिया जाए? उसके बाद से निर्देश दिए गए थे कि कम से कम जो लगातार आसमान छूती कीमतें हैं बालू और मोरंग की, उन पर कंट्रोल किया जाए। क्या इस वजह से हो रहा है? हमारे साथ तमाम गेस्ट जुड़ चुके हैं। रजनीकांत मणि त्रिपाठी जी जो कि एमएलए हैं कुशीनगर से, आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। प्रदीप सिंह कांग्रेस प्रवक्ता, आपका बहुत बहुत स्वागत है। मनोज यादव जी सपा नेता हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है। और वीरेंद्र सिंह जो Uttar Pradesh के ब्यूरो चीफ और हमारे वरिष्ठ सहयोगी, आप भी हमारे साथ जुड़े हैं, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं दोपहर_WAR और देखते हैं कि ओवरलोडिंग पर लगाम आखिर क्यों नहीं लग रही है, क्या वजह है।
तो चलिए शुरू करते हैं डिस्कशन। डिस्कशन की शुरुआत करते हैं और आपको कुछ आंकड़े बता दें। आंकड़े ये हैं कि 12 चक्का ट्रकों में 21 टन बालू लदने की क्षमता होती है, लेकिन इसमें लगभग 40 से 60 टन बालू लादा जा रहा है। ये तीन तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, ओवरलोडिंग जारी है। तीन तस्वीरें तीन इलाकों से, बांदा, फतेहपुर, हमीरपुर। और ख़ास बात यह है कि जितना क्यूबिक फिट साइज होता है उस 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 साइज के अलावा ट्रकों की हाइट बढ़ा के भी ओवरलोडिंग की जा रही है। ओवरलोडिंग पर सरकार की आंख बंद करती है, आसमान छू रहे मोरंग के दाम धड़ाम से गिर गए हैं। एक हफ्ते में ही मोरंग के दामों में 50 से 60 रुपए क्यूबिक फीट तक की कमी आई है। राजधानी लखनऊ के बाजार में मोरंग पैंसठ से पचहत्तर रुपया मिल रही है। बालू पर भी इस वक्त 20 से 22 रुपये घन फीट क्यूबिक फीट उसका रेट आ गया, लेकिन इसका बड़ा खामियाजा भी उठाना पड़ रहा है। तीन तस्वीरों में आप बांदा, फतेहपुर, हमीरपुर की तस्वीरें देख रहे हैं, विजुअल्स देख रहे हैं। यहाँ ओवरलोडेड ट्रक धड़ल्ले से आ रहे हैं और राजस्व को चूना लगा रहे हैं और मिली भगत है सीधे सीधे आरटीओ, खनन माफिया और स्थानीय प्रशासन की। चलिए शुरुआत करते हैं चर्चा की। सबसे पहले रुख करते हैं अपने वरिष्ठ सहयोगी वीरेंद्र सिंह का। वीरेंद्र जी, इससे पहले जब ओवरलोडिंग होती थी पिछले सरकारों में तो बहुत हल्ला मचता था और ओवरलोडिंग होती थी। ओवरलोडिंग जैसे ही बंद हुई, जैसे ही सरकार आई, उसके बाद खनन को लेके इनकी इन्होंने जो नीति बनाई वो अच्छी नीति थी, लेकिन उसका नतीजा ये हुआ कि बालू मोरंग के दाम आसमान छूने लगे। और इसके बाद जैसे ही गोरखपुर और फूलपुर में उपचुनाव हुए, उसमें उसके बाद निर्देश जारी किया गया कि इस इन इसके दामों में कमी लाई जाए, इसलिए कि हर आदमी को इसका खामियाजा उठाना पड़ रहा था। कोई भी कंस्ट्रक्शन अपने घर के लिए निर्माण नहीं कर पा रहा था, इसलिए कि सारी चीज़ें आसमान छू रही थी। तो अभी भी ये जारी है, तो फिर फर्क क्या पड़ा है?
देखिए, सरकार ने एक तो अपना राजस्व बढ़ा लिया, जो मोरंग के ठेके, बालू के ठेके पहले पचास रुपया, साठ रुपया, सत्तर रुपये में उठ जाते थे, इस बार सरकार ने चार सौ, पाँच सौ, सात सौ, आठ सौ रुपये में उनको उठाया प्रति घन मीटर की दर से जो होता है। तो एक तो सरकार को राजस्व का तो बहुत बड़ा फायदा हुआ, लेकिन पिछले एक साल में सरकार मोरंग और बालू के दामों को नीचे लाने में नाकाम रही और सरकार को इसका खामियाजा झेलना पड़ा, जनता को परेशानी होने लगी। अब जो काम पिछली सरकार में गायत्री प्रजापति कर रहे थे वो काम यहाँ शुरू हो गया है। अब मोरंग के भी दाम नीचे आ गए हैं और जो जिसको 20 टन लादना है वो 60 टन लाद के जा रहा है। सड़क रहे चाहे गले, लेकिन माल जो है अधिकारियों की जेब में आने लगा। एआरटीओ, थानेदार, चौकी इंचार्ज, हर जिले में जितने बैरियर, तो ये सिस्टम सब पुराना वही ढर्रा आ गया है। और एक जो बड़ी बात यह है कि ये सब सरकार की जानकारी में हो रहा है।
जी।
तो पहले ये था कि भाई सरकार ने अपना राजस्व तो बढ़ा लिया और जनता को महंगी मोरंग मिली। अब परिवहन विभाग के लोग भी मजा काट रहे हैं, पुलिस के लोग भी मजा काट रहे हैं और पुराने ढर्रे पे चीज़ें चल रही हैं, परिवर्तन कुछ नहीं आया। पिछली और इस सरकार में बालू और मोरंग को लेकर अब कोई फर्क नहीं रह गया।
देखिए, सड़कों का टूटना तो एक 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 अलग विषय है, लेकिन ओवरलोडेड जो भी वाहन होते हैं वो कितने खतरनाक होते हैं रोड पे चलने वाले दूसरे मुसाफिरों के लिए, दूसरे राहगीरों के लिए। और इसका निश्चित रूप से डायरेक्ट इसका डेटा तो नहीं है, लेकिन इसका कहीं ना कहीं खामियाजा उठाना पड़ रहा होगा। प्रदीप सिंह आपका रुख करेंगे। प्रदीप जी, ये ओवरलोडिंग लगातार जारी है और धड़ल्ले से सबका नेक्सस काम कर रहा है, तो फिर फ़र्क क्या पड़ा है? आखिर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। क्या सरकार इस दबाव में है कि बालू और मोरंग के दाम आसमान छू रहे थे तो कहीं ना कहीं उसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता?
नहीं रमन जी, फर्क पड़ा है। फर्क ये पड़ा है कि क्या कि अभी आप ये कह रहे थे कि पहले बहुत दुरुस्त व्यवस्थाएं थी, दुरुस्त व्यवस्था इनकी सरकार की वजह से थी, ऐसा नहीं था। एनजी एनजीटी ने एक आदेश जारी किया था जिसमें इस तरह की अवैध खनन को रोका गया था, जिससे नदियां सूख रही थी और तमाम तरह के प्रभाव वातावरण पर पड़ रहे थे। इस पर एक एनजीटी का आदेश आया था। इसके बाद या उसके बाद ही उस, उस आदेश को की अवहेलना करके सरकार इस तरह की अब इन लोगों को काम करने का मौका दे रही है, अपनी रॉयल्टी बढ़ा रही है। और ये लोग, ये ट्रक जो, जो अभी आपने बताया कि बारह चक्का ट्रक में या करीब इक्कीस टन बालू की क्षमता होती है और साठ टन तक लेके जा रहे हैं, इससे केवल सड़क का नुकसान हो रहा है ऐसा नहीं है। अब यह रास्ते में जिस तरह की दुर्घटनाएं हो रही हैं और जिस तरीके से कानवाई बना के चलते हैं उसके बाद दुर्घटनाएं होती हैं, इसका भी खामियाजा प्रदेश के नागरिकों को भुगतना पड़ता है। सरकार की स्थिति यह है कि सरकार में बैठे तमाम नेता आज इस सिंडिकेट में शामिल हैं। जब तक सरकार में बैठे नेता सिंडिकेट में शामिल नहीं होंगे तब तक इस तरह का भ्रष्टाचार नहीं हो सकता और इस तरह खनन माफिया इस तरह उपज कर सामने नहीं आ सकते और सरकार के सामने चुनौती नहीं बन सकते। ये मेरा मानना है। मेरा मानना है कि सरकार का समर्थन प्राप्त है इस तरह के अवैध खनन को सरकार को देखना चाहिए। अगर अवैध खनन आज ना रुका तो केवल केवल दुर्घटना होगा, सड़क टूटेगा ऐसा नहीं होगा, वातावरण प्रदूषित होगा, नदियां जो, जो पानी पीने के लिए आज त्राहिमाम मचा और तीसरा विश्व युद्ध पानी पे होने जा रहा हो, हो सकता है, ये संभावनाएं दिखाई बताई जाती हैं। ये स्थिति Uttar Pradesh में आने वाली है। आप तो, पश्चिमी Uttar Pradesh के तमाम जिले पानी से त्राहि त्राहि कर रहे हैं और ऐसी स्थिति में अवैध खनन निश्चित तौर पर उनके लिए और घातक सिद्ध होगा।
मनोज यादव आपसे जानना चाहेंगे, स्थानीय प्रशासन, आरटीओ और उसके साथ साथ खनन माफिया, इनका नेक्सस इतना फैला हुआ है कि यूपी के जो सीमावर्ती इलाके जो मध्य प्रदेश से जुड़ रहे हैं या जो दूसरे इलाकों से जुड़ रहे हैं, वहाँ पे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल बताता हूँ। सोनभद्र से इस तरह की इंफॉर्मेशन आई थी कि सोनभद्र में वहाँ पे मध्य प्रदेश की पर्ची पे कटे हुए, मध्य प्रदेश की पर्ची कट रही है, यहाँ से खनन हो रहा है और अधिकारियों की मिलीभगत से वो मोरंग और बालू पास हो जा रहा है। तो ये नेक्सस खत्म कैसे होगा?
<clears throat> ये सरकार चाहे तो ये नक्सस ख़त्म कर दे, इसमें कोई बड़ी बात नहीं। और अभी तक अगर अभी बीजेपी के लोग ही इस बात को कह रहे थे कि हमारे यहाँ से वो गला फाड़ फाड़ के कहते हैं कि हमने तो बिल्कुल जो खनन था, अवैध खनन था, उसको ख़त्म कर दिया। जितना कुछ अवैध Uttar Pradesh में सब खत्म हो गया। हम आप लोगों का सौभाग्य है कि उस अवैध पे हम लोग आज फिर चर्चा कर रहे हैं, चूंकि उसके कहीं ना कहीं तथ्य हैं, लोगों के पास वो फैक्ट्स आ गए हैं, इसलिए आज इस चैनल पे चर्चा हो रही है। मैं मौजूदा सरकार के लिए एक लाइन कहता हूं और वो ये है कि अब की बार सारे मुद्दों पे पलट गई सरकार। मेरे राजनीतिक जीवन काल में लगभग अगर मैं बेहतर राजनीति समझता हूं तो पंद्रह साल से मैं राजनीति को बेहतर ढंग से समझ रहा हूं। इस तरह की मैंने सरकार नहीं देखी जो अपने हुए, अपने बताए हुए प्रोमिसेस पे, अपने किए गए वादों पे खुद पलट जाती है।
क्यों, आखिर क्या लगता है आपको? नहीं, सारे वादों पे नहीं आ रहे हैं हम हम तो इस समय सिर्फ बात कर रहे हैं।
हम इसी की, इसी पे आ रहा हूं, मैं सारे मुद्दों का नाम नहीं गिनाऊंगा रमन जी, लेकिन आप सोचिए, इन लोगों ने पानी पी पी के अवैध खनन की रोकने की बात और हमारी सरकार पे आपने तमाम सारे के आरोप प्रत्यारोप लगाए, वो चाहे गायत्री प्रजापति हो, ओवरलोडिंग हो, रोडों की खस्ता हालत पे हो, सब पे टिप्पणियां की।
जी नहीं, गायत्री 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 प्रजापति का नाम तो बिल्कुल सर्वमान्य है इस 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 फील्ड में, और हर आदमी
देखिए, आपकी जानकारी के लिए मैं थोड़ा सा एक बात बता दूं, गायत्री जी अभी किस मामले में बंद हैं, मैं जानना चाहूंगा बीजेपी के लोगों से आपके चैनल के माध्यम से। उन पे खनन को लेके अब तक शायद कोई ऐसा मुद्दा ही नहीं जिस पे वो हो।
खनन की बात ही नहीं थी, वो तो मामला दूसरा था।
बात सुनिए, अब ठीक है, अब वो तो जांच का विषय है, वो जांच का विषय है।
नहीं, खनन में खनन में सीबीआई जांच के आदेश हाईकोर्ट ने कर रखे हैं, हो रही है पिछली सरकार
और खनन और वो खनन की बात नहीं थी वो, और वो भी
अभी तक
की है।
सुनिए, वो भी आपकी सरकार ने तो एफआईआर भी उनको गिरफ्तार भी नहीं किया होता अगर कोर्ट का इंटरवेंशन नहीं होता तो, इसीलिए हम उसकी चर्चा नहीं कर रहे हैं।
वो तो मुद्दा दूसरा है, वो मुद्दा दूसरा है, लेकिन उस पे नहीं चर्चा करेंगे।
लेकिन कौन नहीं जानता है, कौन नहीं जानता है?
मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर अगर ओवरलोडिंग है तब भी रेट सत्तर रुपए काहे के लिए, तीस रुपए पैंतीस रुपए मोरंग का रेट होना चाहिए।
नहीं, वो ठीक बात है, आप आगे बढ़िए।
बालू चूंकि ये तो नेचुरल से हमें मिलता है, नेचर से मिलता है, ऐसा तो है नहीं कुछ कि ये आ, बनाया हुआ कोई चीज है या उसमें मैन पावर लगता हो, कोई प्रोडक्शन किया जा रहा हो, उसको तो निकालना है।
नहीं, जब जब रॉयल्टी बढ़ेगी,
कहीं ना कहीं ये जनता के साथ भी धोखा रमन जी कर रहे हैं।
चलिए।
और जो मेन एजेंडा है, चूंकि पैसा चाहिए बीजेपी को, ये पैसा कमाने वाले लोग हैं, अधिकारी पैसा भर रहा है, बीजेपी की पार्टी पैसा भर रहा है।
नहीं, अधिकारियों की अधिकारियों का नेक्सस मान सकते हैं, लेकिन आप किसी किसी नेता का ऐसा नाम नहीं ले सकते इस गवर्नमेंट में कम से कम, जो कि डायरेक्टली इससे गायत्री प्रसाद प्रजापति जैसे जुड़ा हुआ।
ये मेरा सौभाग्य है कि
नहीं रमन जी,
जी
मैं नाम नहीं ले रहा हूं, लेकिन ये
नेता नहीं लेकिन विधायक।
नहीं, आप नाम लीजिए, आप नाम लीजिए, आप नाम लीजिए ना, छह महीने छह रजनीकांत मणि जी
सौभाग्य मैं आपको दूंगा, आप छह महीने बाद, छह महीने बाद बीजेपी के नेताओं का नाम लेंगे, जैसे गायत्री प्रजापति का नाम लेते थे।
तो आज ही ले लीजिए ना, अगर इतनी जानकारी आपको है, इतनी पुख्ता जानकारी इनको अगर है हमारे भारतीय जनता पार्टी के किसी नेता के
आज ही ले लीजिए ना, आज ही ले लीजिए, आज ही ले लीजिए, बिल्कुल नाम लीजिए।
बलरामपुर दूर नहीं है, बता दूं ना,
ऊपर कि खनन कि खनन में वो शामिल है
जानकारी की
आप ही
तो उसका नाम
जब बात हो रही है तो
के सामने रेट
ले लीजिए।
अभी
में मैंने चर्चा की थी,
उसका नाम लीजिए।
आपके दौर में जो नेता है, पिछली
याद करिए किसी च...
और मैं ये भी बात
अरे मैं बता
सरकारों पर उन पर
कहता हूं कि अगर
रहा हूं।
आरोप लगा है, आपकी सरकार
आपको ये भी
अच्छा
में आ गए हैं,
जानकारी हो
बोलिए जी, बोलिए।
क्या वो आज बंद हो गए हैं?
कि अमुक अधिकारी खनन में खनन करा रहा है
क्या उन्होंने भ्रष्टाचार बंद कर दिया?
हम्म।
क्या अवैध खनन का सिंडिकेट उन्होंने बंद कर दिया है?
तो उसका भी नाम लीजिए चैनल पे, और आप देखिए उसके खिलाफ कार्रवाई होता है कि नहीं
जी
अच्छा अच्छा बता
होता है।
नहीं, बोलने
देता हूं,
नहीं, आप उसके
पहले विधायक जी को बोलने
विधायक जी,
खिलाफ,
बता देता हूं।
दीजिए।
विधायक जी बोलिए।
बोलिए।
विधायक जी को एक बार याद दिला दूं, बलरामपुर में दो बच्चों को आप ही के विधायक ने सिर्फ पट्टे के मामले में जिंदा गड़वा दिया था। क्या भूल गए क्या आप?
बहुत बवाल हुआ था उस पर।
मुझे किसी पर्टिकुलर, जो कि बहस को मैं किसी एक व्यक्ति विशेष पे नहीं ले जाना चाह रहा हूं, यहां पे Bharat Samachar आपके पूरे सिंडिकेट पे चर्चा कर रहा है।
मैं लो, मैं यही तो पूछ रहा हूं, आज खनन, आज खनन पर, आज खनन पे चर्चा हो रही है,
बिल्कुल
उसी खनन का ही मैटर था, खनन का ही मैटर था।
तो खनन पर बता दीजिए ना, खनन पर बता दीजिए, एक विधायक का नाम ले लीजिए, एक मंत्री का नाम लीजिए, खनन में शामिल है। गायत्री प्रजापति के टक्कर का कोई भी मंत्री बता दीजिए।
आपके आपके अगर आप में हिम्मत है तो आप अपने खनन मंत्री की ही जांच करा लो ना, आपको पता चल जाएगा कि उनकी कितने हजार गुना संपत्ति बढ़ गई एक साल के अंदर।
तो आ कहां बढ़ गए जरा बता दीजिए, आप बता दीजिए, आप बता दीजिए, दिखा दीजिए, आप हमको पेपर मुहैया करा दीजिए।
आप जाके जांच करा लीजिए ना, ये हमसे मत कहिए। आप किसकी जांच कराते हैं ये आपको पता है ना, किसकी जांच कराए हैं, किसकी जांच कराए हैं, किसकी जांच आपने करवाई अब तक बताइए ना।
नहीं, बिल्कुल नहीं बढ़ी है, ये गलत आरोप है आपका। नहीं नहीं, मैं क्यों जब आप, आप आरोप लगाएंगे तो जांच होगी, आप आरोप लगाए।
मैं कह रहा हूं आपके क्या अमित शाह के बेटे की जांच करवा ली, क्या नीरव मोदी की जांच करवा ली, किसकी जांच करवाई? Uttar Pradesh में, Uttar Pradesh में आपके कैबिनेट मिनिस्टर, आपके कैबिनेट मिनिस्टर कहते हैं, आपके मिनिस्टर कहते हैं कि 500 की जगह 5000 रुपए लिए जा रहे हैं।
नीरव मोदी और अमित शाह के बेटे की चर्चा यहाँ नहीं हो रही है। आप, आप Uttar Pradesh की चर्चा करिए और बताइए कि खनन में कौन लोग इन्वॉल्व है, जो लोग इन्वॉल्व हैं
क्या आपने उनकी जांच करा ली?
किस, किसकी पांच हजार रुपया, कहां पांच हजार रुपया दिया आपने?
किसकी जांच आपने करवा ली? आप लोगों से मैं आपसे कोई बात नहीं कह सकता हूं चूंकि हाँ
मैं ग्यारह महीने के शासनकाल में, बारह महीने के शासनकाल में पूरे Uttar Pradesh की जनता से कहता हूं कि आप लिख के दीजिए कि अमुक अधिकारी ने हमसे रिश्वत लिया, लेकिन आज तक किसी ने लिख के नहीं दिया।
हम्म अरे क्या बात करते हैं, पूरे Uttar Pradesh में
आ, आप लिख के दीजिए ना, आप लिख के दीजिए ना,
नहीं, रिश्वत तो
भ्रष्टाचार है,
संपूर्ण Uttar Pradesh की बात करता हूं
वीरेंद्र जी, वीरेंद्र
पूरे उत्तर प्रदेश में
मैं, आप लिख के
जी रिश्वत तो चल रही है।
भ्रष्टाचार पनपा हुआ है।
दीजिए। जबानी जबा खर्च से काम नहीं चलेगा कि फला जगह लूट हो रही है, फला जगह चोरी हो रही है, फला अधिकारी लूट के राजा हो गया, ये कहने से नहीं होगा।
सुनिए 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 सुनिए, नहीं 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 सुनिए, वो बात ठीक है। देखिए हम दूसरी चर्चा कर रहे हैं, लेकिन आप इस रेफरेंस के लिए आपको बता दूं कि संभल में आप ही के बीजेपी विधायक ने मुख्यमंत्री जी को चिट्ठी लिखी थी 16 अप्रैल को, जिसमें वहां के एसपी पे थाने बेचने का भ्रष्टाचार का आरोप लगाया हुआ था। बाद में अभी जो ट्रांसफर्स हुए हैं उसमें उनको वहां से हटाया गया, लेकिन उनको आजमगढ़ में तैनाती दे दी गई। तो कंसर्न ये है कि ये खाली जनता और कोई डिबेट में सवाल नहीं उठ रहे हैं, आप ही के विधायक आप ही के मंत्री सवाल उठा रहे हैं।
मैं आज भी आपको आश्वस्त कर रहा हूं इस चैनल के माध्यम से कि जहां से भी हमको यह जानकारी मिलती है, हमारी सरकार को जानकारी है, माननीय मुख्यमंत्री जी को जानकारी मिलती है कि अमुक अधिकारी भ्रष्ट है या इसकी कार्यशैली ठीक नहीं है, तो तत्काल उसके विरुद्ध कार्रवाई होती है।
नहीं तो ओवरलोडिंग हो क्यों रही है बताइए ना, इसमें तो बहुत
नहीं, अब ओवरलोडिंग जो लोग कर रहे हैं वो लोग चिन्हित होंगे, ट्रकें खड़ी की जाएंगी थाने पे।
नहीं, कहां चिन्हित हो गए वीरेंद्र जी, यही तो सबसे बड़ी दिक्कत है।
नहीं, आपने आज जानकारी दिया
प्रदीप जी चिन्हित कौन करेगा?
ये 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 बताइए कि सरकार को अगर वो भ्रष्टाचार नहीं में शामिल लोग नहीं है तो सरकार को सीधी चुनौती ये सिंडिकेट के लोग दे रहे हैं, ये खनन माफिया
और सारे अधिकारी भी इस चैनल को देख रहे हैं और हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी भी देख रहे हैं और Uttar Pradesh की जनता भी देख रही है। और जो ट्रकों का आपने सीन दिया उसके
देखिए सिंडिकेट
दे रहे हैं और आप सरकार मौन नजर आ
नंबर भी दिख रहे हैं। नहीं, जो
खत्म करना बहुत जरूरी है
रही है, सरकार क्या अक्षम हो गई है?
ट्रकों का आपने सीन दिया उसके नंबर भी दिख रहे हैं।
सरकार ओवरलोडिंग के खिलाफ एक भी लफ्ज नहीं बोल रही है, एक एक्शन नहीं ले रही है, तो क्या सरकार अक्षम है?
और निश्चित तौर पर मैं दावे के साथ भी कह सकता हूं कि जो भी उसके लिए सक्षम अधिकारी हैं उनके विरुद्ध कार्रवाई करेंगे।
सरकार इस तरह के सिंडिकेट के खिलाफ कोई एक्शन नहीं ले सकती है?
और
वीरेंद्र जी, सिंडिकेट के खिलाफ एक्शन कब होगा, कैसे होगा?
और भ्रष्टाचार की जब आप चर्चा करते हैं तो आपके मंत्रियों पर सीधा आरोप है, नर्सिंग नर्सिंग के नौकरी के मामले में सीधे भ्रष्टाचार के आरोप है, रिश्वत लेने के आरोप हैं।
इसलिए कि ये पूरा सिंडिकेट है, खनन माफिया का सिंडिकेट है, आरटीओ का सिंडिकेट है, और साथ ही साथ इनको निश्चित रूप से संरक्षण भी होगा किसी न किसी का।
रमन जी, इनके परिवहन विभाग का इस समय कमाई का सीजन चल रहा है। अब जो ट्रक चलती हैं उन पर कितना गुंडा टैक्स लिया जाता है, बांदा से, हमीरपुर से, जालौन से। ये जो बुंदेलखंड का इलाका है ये तो गरीब है, लेकिन वहाँ से जो बालू मोरंग निकल रही है वो लोगों को करोड़पति अरबपति बना रही है। अब उसमें जब ओवरलोड गाड़ी चलेगी रोड पे तो कमाई स्वाभाविक होगी, पुलिस लेगी पैसा, आरटीओ लेगा पैसा, उसको कोई रोक नहीं सकता है। स्थानीय स्तर पर नेताओं का इन्वॉल्वमेंट सामने समय समय पर आता रहता है। डीएम है, एसपी हैं, सब जान रहे हैं जो फतेहपुर से लेके बांदा, हमीरपुर, जालौन इस इलाके में बैठे हुए हैं, मिर्जापुर, सोनभद्र, तो ये सब बहुत खनन का तो स्वर्ग है। अब अब सरकार न माने, बीजेपी न स्वीकार करे, तो लोकतंत्र में चूंकि पाँच साल के लिए इनको मौका दिया है जनता ने, अब आप सही बात को नहीं मानेंगे तो पाँच साल में जनता उसका जवाब देगी।
इन जिलों को, जिन जिलों में धड़ल्ले से खनन जारी है, जोड़ने वाले नेशनल हाईवेज की भी हालत खस्ता हो रही है और वो हमारे पैसे से बना है। दूसरी चीज़ है कि मोरंग और बालू जहां से लेके आया जाता है वो गांव की सड़कें होती हैं। गांव की सड़कें इतनी फ्रिक्वेंटली रिपेयर नहीं की जाती हैं और निश्चित रूप से ओवरलोडेड वाहन चल रहे हैं तो वो भी आ, उनका भी नुकसान हो रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि आखिर बदला क्या है इस गवर्नमेंट में? प्रदीप जी, बदला क्या है? आखिर वही नेक्सस यहाँ भी काम कर रहा है, ओवरलोडिंग हो रही है, बदला क्या है?
बदला ये है कि सरकार के सामने सिंडिकेट चुनौती बना हुआ है। सरकार के मुख्य प्रतिनिधि बैठकर यहाँ पे कह रहे हैं तो कह रहे हैं कि सरकार भ्रष्टाचार नहीं कर रही है। उसके बाद भी सिंडिकेट अगर निकल कर आ रहा है और सीधे सीधे ओवरलोडिंग कर रहा है तो निश्चित तौर पर चुनौती है और सरकार अक्षम है।
रजनीकांत जी, पिछली सरकारों में भी ये सिंडिकेट,
सरकार ने यह मान लिया है कि सिंडिकेट हमसे ज्यादा ताकतवर हो चुका है, सिंडिकेट इस तरह का भ्रष्टाचार करेगा और सरकार मौन खड़ी करेगी।
रजनीकांत जी खाली एक जगह की बात नहीं है, मोरंग और अवैध खनन और ओवरलोडिंग ये पिछली सरकार में भी बहुत बड़ा मुद्दा रहा था और पिछली सरकार की को बहुत आलोचना झेलनी पड़ी थी इसकी वजह से, लेकिन आज भी वही नेक्सस काम कर रहा है। तो इनके खिलाफ कोई प्लान ऑफ एक्शन है गवर्नमेंट के पास?
देखिए, पहली बात यह है कि खनन के मामले में सरकार ने स्पष्ट एक नीति बनाई थी कि इसको थाने की पुलिस नहीं रोकेगी बालू के ट्रकों को, और उसके लिए एक खनन के विभाग की एक टीम गठित होगी और उनके द्वारा वो जांच किए जाएंगे। तो कहीं भी पुलिस को इसको इस तरह के ट्रकों को या बसों को या वाहन को या ट्रैक्टर ट्राली को रोकने का कोई अधिकार नहीं है, पहली बात। और अगर वो रोकते हैं तो गलत तरीके से रोकते हैं और इसकी जानकारी होती है तो निश्चित तौर पर उनके विरुद्ध उस अधिकार पुलिस नहीं नहीं
नहीं नहीं, ये तो एक अलग इशू हो गया, लेकिन जो अवैध
इस
नहीं, अगर
खनन,
पर अगर चर्चा
नहीं
आरटीओ पकड़ के
करेंगे तो फिर
और जो लोग भी
देगा तो पुलिस
तो
नहीं कहीं भी
रखेगी।
शहर के शहर खाली हो चुके हैं, गड्ढे हो चुके हैं, अवैध खनन शहरों में हो रहा।
कहीं भी नहीं, मैं
अगर इस पर चर्चा, इस चर्चा पे आएंगे तो
नहीं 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 मैं जो बता रहा हूँ उसको सुन तो लीजिए पूरी बात।
जी जी।
दूसरी बात यह है कि अगर कोई खनन, जैसे कह रहे हैं कि खनन की एक लोग, एक माफियाज की एक ग्रुप काम कर रहा है पूरे Uttar Pradesh के अंदर, तो आपके चैनल के माध्यम से मैं आपको इसके लिए धन्यवाद भी देना चाहता हूँ कि आपने ये विषय संज्ञान में लाया। हमारी सरकार इसको लेकर गंभीर है और निश्चित तौर पर हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री जी आपके इस सुझाव को और आपके इस चैनल के कार्यक्रम को निश्चित तौर पर स्वीकार करते हुए आप जो भी दिशा हमको दे रहे हैं, जो भी इसके चैनल के माध्यम से निर्देशन दे रहे हैं कि इस तरह का, क्योंकि हम कहीं भी किसी भी तरह भ्रष्टाचार के साथ खड़े नहीं होने वाले हैं।
नहीं, मुख्यमंत्री जी चाहते हैं कि जीरो टॉलरेंस हो भ्रष्टाचार पे, लेकिन वो इम्प्लीमेंट होते होते,
नहीं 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 नहीं, और और मैं एक चीज़ बता देना चाहता हूँ आज की तारीख में कि अगर मुख्यमंत्री जी चाहते हैं, ये आपने स्वीकार कर लिया, तो जो अधिकारी हमारे इस भ्रष्टाचार को समाप्त करने में सहयोगी नहीं साबित होगा, निश्चित तौर पर उसको अपने पद पर, उसके पद पर वो अपने पद पर बना नहीं रहेगा, इस बात को मैं दावे के साथ कह सकता हूं।
लेकिन देर से एक्शन हो रहा है ना, देर से हो रहा है। उन्नाव प्रकरण में वीरेंद्र जी वीरेंद्र जी निश्चित रूप में देखिए,
निश्चित रूप से वो आज नहीं तो कल हटेगा, क्योंकि देहात में कहावत है कि बकरी की मां कब तक खैर मनाएगी, तो वो मान ले इस बात को, या तो भ्रष्टाचार छोड़ दे और नहीं तो भ्रष्टाचार
नहीं लेकिन लेकिन पता है, नहीं नहीं,
अच्छा एक चीज रमन जी,
करेगा तो कतई अपने पद पर बना नहीं रहेगा।
जी जी मनोज जी,
मैं दो नाम सुना रहा हूँ। बाराबंकी की सांसद ने डीएम पर आरोप लगाया कि अवैध खनन कराता है, प्रियंका रावत ने, जो अभी थोड़े दिन पहले डीएम थे यहाँ, उनको उनको आठ महीने बाद हटाया वहां से, अभी हटे हैं वो।
बिल्कुल बिल्कुल, उस समय कोई एक्शन नहीं हुआ। अरे वो तो छोड़िए, उन्नाव में, उन्नाव केस में साफ साफ आ गया सीधे पुष्पांजलि देवी, पुष्प
दूसरा मामला रमन जी, सोनभद्र में दुद्धी विधानसभा से अपना दल के विधायक हैं हरे राम चेरो, उन्होंने कहा कि इनकी जो खनन राज्य मंत्री हैं अर्चना पांडे, वो एक पॉइंट पर अवैध खनन करा रही हैं। जब मैं शिकायत करता हूं तो उनके गुंडे मुझे धमकाते हैं, डीएमएसपी से मैं चिल्ला चुका हूं और अर्चना पांडे की मिली भगत से वो खनन चल रहा है, मैं इनके खिलाफ लखनऊ में धरना प्रदर्शन करूंगा। हरिराम चेरो का बयान है। तो इस तरह के मामले आ रहे हैं, लेकिन सरकार कार्रवाई में ढीली है, अधिकारी सरकार को गुमराह कर रहे हैं और ये निश्चित मानिए कि इससे पूरा बीजेपी की सरकार की छवि गिर रही है।
अधिकारी मौज भी कर रहे हैं। जी मनोज,
देखिए, अगर रमन जी मैं आपकी बात मान लूं कि आदरणीय मुख्यमंत्री जी बिल्कुल ईमानदारी से काम करने वाले मुख्यमंत्री, इसमें मुझे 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 कोई गुरेज नहीं इस बात को मानने में, लेकिन ये नियम तब लागू होगा जब इस प्रदेश में कोई एक मुख्यमंत्री होगा।
मनोज हाँ। नहीं, मुख्यमंत्री पर चूंकि इस तरह का कुछ नहीं है, मेरी बात जी जी।
जब सात मुख्यमंत्री होंगे
नहीं, वो तो आपके कह, आप
वो आप गिनाते
तो नहीं हो
आप कह रहे हैं ना,
रहिए,
सकता, नहीं हो सकता।
नहीं
संवैधानिक पद तो एक ही
आप
संवैधानिक पद तो
होता है ना।
एक उप
एक ही होता है ना।
नहीं, संवैधानिक आप कहेंगे तो संविधान के
मुख्यमंत्री हैं, दो उप मुख्यमंत्री हैं, महासचिव
ये तो गलत दिशा में
विपरीत बात कर रहे हैं।
महोदय भी बैठे हैं,
ले जाते हैं, ये गलत
संविधान में सात
प्रदेश अध्यक्ष जी बैठे
दिशा फेंक
मुख्यमंत्री कैसे हो जाएंगे
हैं,
देते हैं पूरा डिबेट
भाई?
वो वहां पीएमओ वाले
ये
संवैधानिक
मुख्यमंत्री दूसरे बैठे हैं,
है ना, घेर नहीं पाएंगे।
अब आप अपने अनुसार से पूरे हिंदुस्तान को
कितने मुख्यमंत्री हैं बताइए। तो
ये देखिए एकदम
मुख्यमंत्री मान लें, ये आपका
योगी जी की अगर मंशा ठीक
सही
विषय होगा।
भी है तो कम से कम
आप हर विधायक को मुख्यमंत्री मान लें,
पॉइंट टू पॉइंट आप
ये बताइए कि आदेश किसका माने?
आप हर सांसद को मुख्यमंत्री मान लें, ये आपका विषय है।
ये जो ब्यूरोक्रेसी है ये किसका आदेश माने? आपके महासचिव का माने, महामंत्री जी जो बैठे हैं उनका माने, कि प्रदेश अध्यक्ष जी का माने, कि योगी जी का माने, कि वो जो कुर्सी वाले मुख्यमंत्री उनका माने, कि स्टूल वाले मुख्यमंत्री जो है उनका माने, किसका कहना माने ब्यूरोक्रेसी? कम से कम ये तो बता दीजिए।
वीरेंद्र जी से एक, वीरेंद्र जी, वीरेंद्र जी एक बहुत इंपॉर्टेंट सवाल। पूरे Uttar Pradesh की जनता, जो जागरूक जनता है, वो जानती है कि किन किन जिलों में अवैध खनन हो रहा है, किन किन जिलों में ओवरलोडिंग हो रही है। दूसरी बात, वेबसाइट्स पे, चैनल्स पे इस तरह की खबरें हर रोज़ कहीं ना कहीं से आ रही हैं। तो जाहिर सी बात है कि सचिवालय में जो मॉनिटरिंग हो रही है, जो अधिकारी इसको मॉनिटर कर रहे हैं, उनके संज्ञान में भी है। मसला यह है कि किसी चैनल की डिबेट से लगाम नहीं लगती है। चैनल की डिबेट में सिर्फ संज्ञान में मामलों को लाया जाता है, लेकिन एक्शन तो उन अधिकारियों को लेना पड़ेगा। तो क्या ये माना जाए कि उनके संज्ञान में नहीं है? ऐसा हो ही नहीं सकता। अगर उनके संज्ञान में है तो फिर एक्शन क्यों नहीं हो रहा वीरेंद्र जी?
देखिए, संज्ञान में भी है और सरकार ने कोशिश शुरुआत में की, लेकिन उसमें रेट इतने ज़्यादा बढ़ गए। देखिए, काकस है, सरकार को बैकफुट पे आना पड़ा।
बैकफुट पे आना पड़ा।
अधिकारियों के चक्कर में एक तो ई टेंडरिंग लागू हुई जब, तो उसमें बहुत देर हो गई। हालांकि सरकार ने जो कम टेंडर जो कम पैसे में हुए थे उनको निरस्त किया, राजस्व तो बहुत बढ़ा, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन जब दाम नहीं घट रहे थे तो सरकार मजबूर हो गई और आंख बंद करना पड़ा उसको ओवरलोडिंग के लिए। एक, एक अघोषित था, कहने का मतलब मौखिक निर्देश है।
लेकिन ये तो इलीगल है ना, ये तो ये तो इलीगल है।
लेकिन अब वही बात है कि क्या अगर आप मर्डर को लीगल कर देंगे कि गलत काम अगर लोगों को फायदा पहुंचा रहा है तो तो ये तो समस्या तो है।
आप एनजीटी के, बिल्कुल बिल्कुल। भाई, ओवरलोडिंग पे आपने आंख बंद कर ली है, ओवरलोडिंग,
लेकिन देखिए, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है रमन जी कि ओवरलोडिंग जब बढ़ी तो भ्रष्टाचार बढ़ा, भ्रष्टाचार बढ़ा तो पुलिस ने सिपाही से लेके ऊपर स्तर तक एसपी तक जो पाएगा सब लूटेंगे। डीएम में जिला प्रशासन के लोग करेंगे, डीएम एडीएम के तमाम नाम आते हैं। सड़कों पर आरटीओ घूम ही रहा है, एक एक जिले में छह हजार रुपया गुंडा टैक्स है एक ट्रक पे, ये बात लोग जानते हैं। अच्छा, अब दूसरी बात रमन जी, सबसे बड़ी बात यह है कि अब हर जिले में कोई छोटी मोटी नदी है, अब हर जिले में खनन हो रहा है और जो सत्ताधारी दल के विधायक होते हैं ज़्यादातर स्वाभाविक है उनकी चलेगी, उनके लोग काम करेंगे, वो टेंडर डालेंगे।
बिल्कुल।
तो ये बेईमानी और भ्रष्टाचार सरकार की सबसे बड़ी समस्या है।
देखिए, आपको रॉयल्टी, चलिए आखिरी आखिरी सवाल रजनीकांत मणि त्रिपाठी जी से। देखिए, रॉयल्टी बढ़ा के सरकार ने अपना राजस्व वसूल लिया, उसके बाद में सरकार को यह चिंता हुई कि लोगों तक जो बालू और मोरंग पहुंच रहा है वो महंगा पहुंच रहा है। उसके बाद मौखिक रूप से, अघोषित रूप से ओवरलोडिंग की इजाजत दे दी गई। इसमें अधिकारी भी मौज काट रहे हैं, मोरंग के दाम भी कम हो गए, लेकिन एनजीटी के
नहीं, कहीं मौखिक रूप से रमन जी, कहीं भी मौखिक रूप से कोई इजाजत नहीं दी गई।
दाम घटाने का निर्देश दिया गया था।
नहीं नहीं, दाम घटाने दाम घट दाम घटाने के लिए दाम घटाने के लिए निर्देश नहीं दिया गया था कि आप चोरी करिए, बेईमानी करिए, भ्रष्टाचार करिए और दाम घटा नहीं,
सुनिए, दाम कैसे घटेगा, दाम कैसे घटेगा जब आपने एक फिक्स नहीं, आपने रॉयल्टी कम नहीं की है, नहीं नहीं, तो आपने रॉयल्टी कम नहीं की ना, आपने रॉयल्टी कम नहीं की तो वही तरीका हो सकता है ना।
ना ना ना, सरकार ने पूरी स्पष्ट तरीके से अवैध खनन का आदेश जारी किया, कहा कि थानों से ये कहा कि आप इस तरह की गाड़ियों को नहीं रोकेंगे, या आपने कहा, या अभी आपने सहमत, आपने सहमति दर्ज की अभी, न, न, नहीं नहीं, आप, आप नहीं रोकेंगे थानों, नहीं, नहीं,
कहीं भी आप नहीं, कभी कभी ये नहीं कहा कि आप ओवरलोड गाड़ियों को नहीं रोकेंगे, कभी ये नहीं कहा कि अवैध खनन को हम
चलिए चलिए
शहरों की ट्राली को नहीं
बढ़ावा देंगे।
चलिए,
रोकेंगे, ये आपने भी
कहीं आप बता दीजिए
उम्मीद करते हैं हम लोग, उम्मीद
कहा,
कि अवैध खनन को हमने
करते हैं कि इस
और इस तरह इस
बढ़ावा दिया
पे कुछ ना कुछ
तरह की रॉयल्टी
हो, या कभी भी
एक्शन होगा।
नहीं लेंगे जो लोग अपने ही अपने ही जमीन
ये नहीं कहा कि खनन को,
हम लोग उम्मीद
पर खनन कर रहे हैं,
खनन
करते हैं,
इस पर आप रॉयल्टी
माफिया को हम संरक्षण देंगे।
सुनिए, पूरे उत्तर प्रदेश की
नहीं लेंगे, ये भी कहा
ये
जनता ये उम्मीद करती
गया।
तो आप लोग अपने
इससे अवैध
है सरकार से,
मन से इस बात
खनन को
चलिए
को कह रहे हैं।
बढ़ावा मिल रहा है और इस शहरों के अंदर भी अवैध खनन को बढ़ावा मिल रहा है।
सरकार से पूरे Uttar Pradesh की जनता ये उम्मीद करती है कि बालू और मोरंग के दाम कम हो, लेकिन अवैध तरीके से नहीं, और अवैध खनन पे और इस तरह का जो नेक्सस है, जो खनन माफिया का नेक्सस है, एआरटीओ का है और स्थानीय प्रशासन का है, उस पर लगाम लगेगी।
तमाम परिस्थितियां गड़बड़ है, माना जाएगा कि सरकार अवैध खनन के समर्थन कर रही है।
रजनीकांत मणि त्रिपाठी जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। प्रदीप सिंह, मनोज यादव और वीरेंद्र सिंह, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। नमस्कार।